Hello Friends, Welcome to Maths Guru NCRT की ये 4th वीडियो है 3rd वीडियो में हम लोग solution देख रहे थे NCRT की exercise 7.2 का 7.2 exercise substitution based exercise थी substitution का मतलब किसी एक function में आप दो function दिये जाएंगे आपको integration के question में उसमें से किसी एक को आप T मान लेंगे किसी भी एक function को T मान लेंगे और T मानने की condition ये होगी कि आप उसको differentiate करें तो दूसरा function आपको मिल जाए या उसके आसपास भी मिल जाए अगर तो आप substitution का question ऐसे ही solve करेंगे substitution का मतलब किसी एक function के जगा आप T रखेंगे differentiate करेंगे दूसरा function आपको मिल जाएगा तो चलिए उसी sequence में आगे चलते है question number 12 पर question number 12 आपको दिया गया है NCRT में x cube minus 1 इसकी power में दिया हुआ 1 by 3 साथ में x की power 5 dx अब इस question में किसको T माना जाए अगर x cube को T मानेंगे तो यहाँ पर x की power 5 है इस x cube minus 1 को हम क्या मान लेते हैं T इसको differentiate कीजिए x cube को differentiate किया कितना है 3x square साथ में dx इस 1 का differentiation 0 हो जाएगा तो 3x square dx is equal में dt अगर यहाँ से देखा जाए x square dx यह value किसके बराबर हो जाएगी dt by 3 अब इस value को हम substitute करते हैं इस function में इस integration में तो integration में हमने x cube minus 1 की जगा कितना रख दिया T और T की power में कितना है 1 by 3 दूसरी तरफ x की power 5 है x की power 5 को लिखना चाहें तो हम x cube into x square लिख सकते हैं और साथ में कितना है dx अगली लाइन में हम लोग T की power 1 by 3 x cube की जगा कितना लिख सकते हैं यहां से देखिए यहां से substitute कर सकते है x cube is equal T plus 1 तो x cube की जगा हमने लिख दिया T plus 1 और x square dx की जगा कितना लिखेंगे dt by 3 dt और upon में 3 constant है यह चला जाएगा बाहर अभी एक नया function बन गया dt के respect में integrate करना है आपको इस function को जब इसका अंदर multiply करेंगे तो यह आएगा 1 by 3 integration T की power में हाँ 1 by 3 हो और यहां कितना है 1 और multiplication में powers add होती है तो यह हो जाएगा T की power 1 by 3 plus 1 plus में 1 का multiply करेंगे तो T की power 1 by 3 और इस पूरे का integration T के respect में तो साथ में लगा देंगे dt अब आगे power add होगी तो 3 बन जा 3 plus 2 यह हो जाएगा 5 T की power 5 by 3 plus में यहां हो जाएगा T की power 1 by 3 और इस पूरे function को हम integrate करेंगे T के respect में तो साथ में लिखेंगे dt यह dt बताता है कि variable कौन है आपका इस function में variable कौन सा use कर रहे है वो कौन बताएगा इस D के साथ जो भी लिखा होगा वही बताएगा अभी पिछले कोश्च जैसे पिछले sequence में देखें तो X था तो यहां variable हम X को मान रहे थे इस transformation के बाद variable कौन बन गया T तो T के respect में integrate करेंगे T की power 5 by 3 इसमें कौन सा formula लगेगा algebraic function का formula algebraic function का formula क्या होता है X की power N dx का जब integration करते हैं तो आता X की power N plus 1 upon N plus 1 तो यहां पर हो जाएगा T की power 5 by 3 plus 1 upon में 5 by 3 plus 1 प्लस यहां पर T की power 1 by 3 plus 1 upon में T की power 1 by 3 plus 1 प्लस में integration का constant आएगा C इसको हम कहते हैं arbitrary constant 3 1s are 3 5 8 हो गया T की power 8 by 3 upon में हो जाएगा 8 by 3 plus T की power 3 1s are 3 1 4 4 by 3 upon में 4 by 3 प्लस में integration constant C अब यह variable T है इसको वापिस से substitute करेंगे यहां से तो यहां कितना दिया हुआ है T की value जो हमने मानी थी जिसको substitute किया था तो T की value आ गई X cube minus 1 की power में 8 by 3 upon में 8 यह upon वाला 3 चला गया उपर प्लस T की power में 4 by 3 T की value हम रख देंगे यहां पर कितनी है X cube minus 1 और इसकी power में कितना 4 by 3 upon में है 4 upon वाला 3 उपर चला गया और प्लस में integration constant C और यही हो जाएगा आपका final answer note कर लिए इस question को फोर हम चलते है question number 14 पर question सारे दिखाते रहे हैं आप screen पर सारे flash करते रहे question जो भी है आप हाँ वही NCRT के question दिखाते रहे हैं ठीक question number 13 है x square upon में 2 plus 3 x cube का cube इसको integrate करना है आपको x के respect में अब सोचे इसमें किस function को t माना जाए कि जिसका differentiation करने पर दूसरा function मिल जाए यहाँ x की power 2 है इसको differentiate करें कि कभी भी x cube नहीं आएगा तो x cube को ही आप मानेंगे t तो 2 plus 3 x cube इस पूरे की value हो जाएगी t differentiation करेंगे तो 2 का differentiation 0 3 x cube का जाएगा 9 x square 3 into 3 x square हो जाएगा साथ में dx बराबर dt हमें जरूरत कितने की है इसमें x square dx की x square dx की जगा हम कितना रख देंगे इस question में dt और यह constant है 9 यह चला जाएगा बाहर upon में देखिए कितना है 2 plus 3 x का cube और उसका whole cube तो 2 plus 3 x के cube को तो हमने t माना है तो यह हो जाएगा t cube अब question यह नया बन गया कि समझ लिजे variable इसमें t हो गया t की power minus 3 dt इसको integrate करना है x की power n algebraic function का formula लग जाएगा algebraic function का formula x की power n होता है x की power n plus 1 upon में n plus 1 तो यह बन जाएगा 1 upon 9 t की power में minus 3 plus 1 upon में minus 3 plus 1 plus में integration constant c तो यह हो गया 1 upon 9 t की power minus 2 upon में minus 2 plus में integration constant c 9 2 जाएगी हो गया 18 minus 1 by 18 t की power minus 2 plus c अब t की value कितनी है इसमें question में 2 plus 3x cube तो यह हो गया minus 1 by 18 2 plus 3x cube की power में minus 2 plus c चाहे तो इस minus 2 को upon में भी देज सकते है आ जाएगा minus 1 by 18 upon में 2 plus 3x cube का whole square और plus में integration constant c यह हो जाएगा आपका answer हो सकता answer इस form में दिया हो वो बड़ी problem नहीं है क्योंकि आप इसको simplify तो करी सकते है minus 2 degree में दिया है तो वो denominator में जाएगा चलिए नोट कर लिजए इस question को फिर चलते हैं question number 14 पर चलिए आते हैं question number 14 पर question number 14 कह रहा है 1 upon x log x की power में है m इसको integrate करना है x की respect में अब सोचिए इसमें 1 by x को differentiate करने पर log x नहीं आएगा तो हम log x को ही t मान लेंगे यहाँ पर हमने consider किया log x की value को t मान लिया differentiate किया दोनों तरफ log x का 1 by x dx बराबर dt अपने पास यह function है integration में 1 by x dx तो इसकी जगा हम क्या रख सकते हैं dt substitute कर दी हमने value और log x की जगा क्या लिखेंगे t जब यहाँ कुछ ना लिखा हो तो उसका मतलब आप समझे कि e base पर ही natural log की बात हो रही है ln की बात हो रही है तो यह हो गया t t की पावर में कितना m जब यह t की पावर m ऊपर जाएगा तो यह बनेगा t की पावर में minus m साथ में dt अब इसका integration हम लोगों ने पढ़ रखा इसका integration होगा t की पावर minus m plus 1 और upon में minus m plus 1 और plus में integration constant c t की value हम लोग बाप इस substitute कर सकते हैं t की value कीतनी है log e base x तो जब जाएगा log e base x की पावर minus m plus 1 और upon में minus m plus 1 प्लस में integration constant c यह जाएगा आपका final answer नोट कर लें इस question को चलिए आते हैं question number 15 पर question number 15 है x upon में 9 minus 4x square इसको integrate करना है हमें x के respect में x upon में 9 minus 4x का square अब इसमें हम consider करेंगे कि ऐसा function मानेंगे t जिससे दूसरा function आजा है 9 minus 4x square को t मान लेंगे 9 का differentiation 0 0 लिखने की वैसी कोई ज़रूरत नहीं है minus 4x square x square का differentiation 2x साथ में dx is equal dt तो यह हो गया minus 8x dx बराबर dt यहां से x dx की value आ गई minus dt by 8 हम चाहें तो x dx की जगा लिख सकते हैं minus dt और अपाउन में 8 यह minus चला गया बाहर function क्या है हमारे पास 1 upon 9 minus x square 9 minus x square की जगा लिख सकते हैं t तो यह हो गया 1 upon t 8 constant है बाहर जाएगा minus 1 by 8 integration 1 by t dt अब 1 by t का integration कितना होगा t के respect में log log natural base e पर t और बाहर है 1 minus 1 by 8 plus में integration constant c इसी integration constant c की वज़ा से कोई function indefinite बनता है indefinite integration इसको इसलिए कहते हैं यह हमने पहनी वीडियो में discuss किया अब t की value वापिस से रख देंगे 9 minus 4 x square तो minus 1 by 8 log e base पर 9 minus 4 x square plus में integration constant c यह हो जाएगा आपका final answer next question पर जलते हैं question number 16 question number 16 कह रहा है integrate करना हमें e की power 2x plus 3 को with respect to x अब इस question को solve करने का तरीका हमने पहली exercise में भी देखा था हमने बात की थी कि अगर किसी function fx की जगा fx में हम x को replace कर दे ax plus b से मतलब यगर कोई function fx है हम x की जगा लिख दे रहे हैं ax plus b तो इसका integration भी सेम उसी तरह से होगा जैसे fx का होता है बस change क्या होगा इसमें कि ax plus b का differentiation session आपको denominator में हर में लिखना पड़ेगा जैसे यहां पर देखी उस हिसाफ से करें तो e की power 2x plus 3 का integration e की power 2x plus 3 और 2x plus 3 का differentiation 2 और plus integration constant c यह हो गया answer कुराने में अगर नए तरीके से किया जाए तो इस question में 2x plus 3 को क्या मानेंगे t मान लेंगे differentiation करेंगे तो 2x plus 3 का कितना आजाएगा 2x plus 3 का differentiation आजाएगा 2x का 1 3 का 0 साथ में dx is equal dt अब यहां से dx की value क्या रख सकते हैं dt by 2 यहां रख दिया हमने dx की जगा dt by 2 और e की power 2x plus 3 e की power 2x plus 3 को हमने t माना हुआ है e की power t का integration e की power t ही होगा और अपान में 2 प्लस में integration constant c तो final answer कितना बना e की power t t की value वापिस रख दीजे जो आपने मानी हुई थी 2x plus 3 अपान में 2 प्लस c तो same answer आया जो पहले आया था इसी को कहते है integration by substitution कि आप x की value अगर a x plus b से substitute कर दें तो उसका differentiation आपको denominator में लिखना पड़िएगा same वही question है चलिए next question पर चलते है question number 17 कहरा है integrate करना हमें x upon e की power x square को dx के respect में अब यहाँ पर x square को हम मान लेंगे t differentiate करेंगे तो 2x dx बराबर dt x dx की हमें जरूरत है x dx है तो इसकी देगा हम लिख देंगे dt और 2 यह multiplication में इधर जाएगा तो upon में चला जाएगा 1 by 2 e की power x square को हम क्या माने हो है t तो यह बन जाएगा e की power t अब e की power t अगर उपर जाएगा तो बनेगा e की power minus t साथ में dt e की power minus t साथ में dt अब यहाँ पर अगर चाहें आप तो double transformation लगा दें double transformation का मतलब कि minus t को क्या माने है u minus t को u मानेगे differentiate करेंगे minus dt is equal du तो e की power में question बन जाएगा 1 by t e की power में minus t की जगा रख दिया हमने u और dt की जगा रख दिया minus du e की power u का integration e की power u ही होगा तो यह बन जाएगा e की power u upon में 2 minus में और plus में c u की value कितनी होगी u की value हम लोगों ने निकाल ली थी यहां रख थी minus t तो यहाँ गया e की power में minus t upon में minus 2 plus c t की value वापिस से रखेंगे x square तो minus e की power में x square minus में c यह हो जाएगा आपका final answer अब इस question को चाहे आप double transformation ना भी लगाएं तो सीदे सीदे कर सकते हैं कैसे इसी जगापर अगर आप देखें तो t को replace कर दिया गया minus t से तो इसका integration क्या हो जाएगा 1 by 2 e की power minus t बस minus t का differentiation आपको लिखना पड़ेगा minus t का differentiation minus के साथ में plus c तो बन जाएगा 1 by 2 e की power t यह e की power t को उपर ही रहने दे e की power minus t plus c तो 1 by 2 e की value e की power में minus t minus t की value हो जाएगी minus x square और plus में c यह हो जाएगा आपका final answer यह हो जाएगा आपका final answer पूरे को इंटी rate करना है x के respect में तो 7 में लगा दिया dx अब इसमें 10 inverse x को में क्या मान लेंगे 10 inverse x equal t जब differentiation करेंगे 10 inverse x का तो आएगा 1 upon 1 plus x square साथ में dx बराबर dt क्या अपने पास integration में यह value है अगर देखा जा तो 1 plus x square dx 1 plus x square dx यह value है अपने पास तो इसकी जगा हम substitute कर देंगे 1 upon 1 plus x square dx की जगा पर dt और e की पावर में 10 inverse x को हमने माना हुआ है t तो होगा e की पावर t e की पावर t का integration e की पावर t plus में c t की value वापिस से रख देंगे e की पावर 10 inverse x plus में integration constant c यह हो जाएगा अपना question number जो भी हो 17 या 18 question number 18 का answer next आते है question number 19 पर question number 19 में है e की पावर 2x plus 1 upon में e की पावर 2x minus 1 इसको integrate करना है x के respect में उपर minus दिया हुआ है और नीचे plus चलिए आते हैं question number 19 पर question number 19 दिया हुआ e की पावर 2x minus 1 upon में e की पावर 2x plus 1 अब इसमें आप किसी भी function को t मानेंगे differentiation करने पर दूसरा function नहीं आएगा किसी भी function को आप t मान रहे होंगे तो दूसरा function नहीं आएगा तो इस case में हम क्या करेंगे e की पावर x common ले लेंगे e की पावर x common लेंगे तो उपर आएगा e की पावर x plus e की पावर minus x क्योंकि यहाँ x है नहीं e की पावर में तो वो चीज upon में चली जाएगी upon में भी हम e की पावर x को common लेंगे तो बचेगा e की पावर x plus में e की पावर minus x साथ में dx और यह e की पावर x से e की पावर x cancel हो जाएगा e की पावर x plus में e की पावर minus x को हम लोग मान लेंगे यह t के बराबर है जब differentiation करेंगे तो e की पावर x का e की पावर x एक्स का e की पावर माइनस x और माइनस x का दिफ्रेंशेशन इस प्लस को माइनस बना देगा और इस पूरे के साथ उनका लिखेंगे dx बराबर dt यह पूरी वैल्वी हम सब्स्टिटूट करेंगे इस question में e की पावर x minus e इस question में गरेंगे e की पावर x minus e की पावर minus x dx इसकी दिखां हमने लिख दिया dt और upon में कितना है e की पावर x plus e की पावर minus x इसको हमने क्या माना हुआ है t तो यह question बन गया integration 1 by t साथ में dt इसका integration होता है log t natural base पे और plus में c तो हो जाएगा log base में e t की value वापिस सर्फ देंगे e की power x plus e की power minus x plus में c यह हो जाएगा आपना final answer चलिए आते हैं question number 20 पर question number 20 कह रहा है e की power 2x minus में e की power minus 2x e की power 2x plus e की power minus 2x dx इसका integration करना है x के respect में अब x के respect में differentiate करना है तो किसी एक function को t मानेंगे e की power 2x plus e की power minus 2x इसको मने क्या मान लिया t e की power 2x को differentiate करेंगे तो आएगा e की power 2x साथ में 2x का differentiation 2 plus में e की power minus 2x का e की power minus 2x और minus 2 का differentiation इस पूरे के साथ लगेगा dx और बराबर में dt यहां से हम two common ले लें अगर तो two common लेने पर बनेगा e की पावर 2x minus e की पावर minus 2x dx बराबर dt इस function की जगा हम कितना लिख सकते हैं देखिए यह है अपने पास question में e की पावर 2x minus e की पावर minus 2x dx इसकी जगा हम लिखेंगे dt तो यह हो जाएगा dt upon में two और one upon में यह पूरे function को हमने t माना हुआ था तो यह बन जाएगा t तो one by t का integration आ जाएगा log e base में t plus c t की value वापिस से substitute करेंगे तो log e t की value कितनी है e की पावर 2x plus e की पावर minus 2x plus c अब कुछ बच्चे इसमें पूछते हैं कि सर इसको t माना आपने इसको क्यों नहीं t माना इसको भी तो t मान के solve कर सकते थे आईए देख लेते हैं क्या problem आएगी इसको t मान के solve करने में जब आप इसको t मानेंगे ऊपर वाले function को तो e की power 2x minus e की power minus 2x बराबर आप मान लेंगे t जब इसको solve करेंगे e की power 2x का एगा 2 e की power 2x minus e की power minus 2x का एगा minus 2 e की power minus 2x साथ में dx बराबर dt अब यह कैसे solve हो इसको समझे e की पावर 2x का e की पावर 2x और 2x का 2 e की पावर माइनस 2x माइनस 2x का माइनस 2 तो यह माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस अब इतने की जगा हम क्या रख सकते हैं dt क्या आपके पास इतना function है देखिए यह चीज कहां पे लिखी हुई है e की पावर 2x e की पावर माइनस 2x प्लस में है यह अगर यहाँ 2 common ले ले तो कितना बनेगा e की पावर 2x प्लस e की पावर माइनस 2x साथ में dx बराबर dt क्या dx के साथ में यह चीज लिखी हुई है dx तो उपर है और यह चीज denominator में है इसी लिए इस function को हम t नहीं मान सकते इसके पहले वाले question में बच्चे सवाल पूछते हैं कि sir upon वाले को ही क्यो t नहीं मान रहे है upon वाले को ही t मान रहे है उपर वाले को t क्यों नहीं मान रहे है क्योंकि उपर वाले को t मान के solve करेंगे तो यह function बनेगा ही नहीं इसलिए हम उसको t मानकर substitute नहीं करेंगे आपको ऐसी value ही माननी है जिससे दूसरा function cancel हो जाए अब आते है question number 21 पर question number 21 कह रहा है integration tan square 2x minus 3 tan square 2x minus 3 dx अब tan square का सीधे सीधे integration हमको नहीं पता है हम लोग tan square को change करते है sin sec square के function में तो यह बन जाएगा sec square 2x minus 3 minus 1 अगर tan square का formula आपको याद हो तो tan square का formula होता है tan square x is equal sec square x minus 1 यह second identity है आपके trigonometry की इसके साथ में लिखेंगे dx integration अलग-अलग कर देंगे यह हो जाएगा sec square 2x minus 3 साथ में dx integration 1dx sec square 2x minus 3 इसमें आप चाहें तो 2x minus 3 को t मान लें differentiation करेंगे तो 2x minus 3 का कितना आजाएगा 2 साथ में dx is equal dt dx की जगा लिख देंगे dt by 2 यह dx है इसकी जगा लिख देंगे dt by 2 और अंदर बन जाएगा sec square t इसमें transformation लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि 1 का integration सीधे सीधे आपको पता है x होता है sec square t का integration sec square t का integration होता है tan t तो यह हो जाएगा 1 by 2 sec square t dt minus में x plus c sec square t का हो जाएगा tan t और plus में minus x plus में c t की value वापिस से रखेंगे हम t की value कितनी महानी थी हम लगोंने 2x minus 3 तो t की value रखेंगे 1 by 2 tan 2x minus 3 minus में x plus c यह हो जाएगा अपना final answer question number 21 का है चलिए अब आते है question number 22 पर question number 22 सीधे सीधे integration आप से पूछ रहा है integration sec square 7 minus sec square 7 minus 4x का यहाँ पर 7 minus 4x को हम लोग t मानेंगे differentiate करेंगे 7 का 0 minus 4x का minus 4 dx is equal dt dx की जगा पर हम रखेंगे dt by minus 4 तो dt upon में minus 4 चला गया बाहर अंदर बच गया sec square इस पूरे function को आपने t माना हुआ है तो यह t अब sec square t का integration सीधे सीधे होता है tan t 1 by 4 tan t tan t का differentiation sec square t होता है तो sec square t का integration tan t होगा एक दूसरे के reverse process है इसको anti derivative भी कहते हैं plus में c t की value वापिस से रख दें 1 by 4 tan 7 minus 4x plus c यह जाएगा answer चले अब आता है question number 23 पर question number 23 कह रहा है sin inverse x upon में under root 1 minus x square x के respect में integrate करना है यहाँ पर हम मानेंगे sin inverse x को t किसी भी question को solve करने के दौरान आपके दिमाग में यह चीज़ लगातार चलनी चाहिए कि किस function को t माने जिससे दूसरा function आ जाए cancel हो जाए substitution की exercise में यह पूरे process में आपके दिमाग में यह चीज़ चलनी चाहिए कि किस function को t माना जाए जैसे यहाँ पर sin inverse x को t माना तो इसका differentiation करेंगे sin inverse x का तो कितना आएगा 1 upon under root 1 minus x square साथ में dx बराबर dt क्या यह अपने पास है question में 1 upon under root 1 minus x square dx इसकी जगा हमने क्या लिख दिया dt और sin inverse x की जगा हमने t माना हुए तो t, t का integration t square by 2 plus c x की पावर n plus 1 upon में n plus 1 तो t की पावर 1 है 1 plus 1 upon में 1 plus 1 2 तो t square अब इसकी value हम substitute करेंगे क्योंकि t हमारे दोरा माना गया variable है तो हमारे दोरा माने गया variable का answer नहीं माना जाएगा इसलिए हम क्या करेंगे t की value वापिस से sin inverse x रखेंगे sin inverse x का square by 2 अब आएब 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